दोस्तों एक सवाल मेरे पास बहुत से लोग करते हैं कि वो बोलते हैं सर हम हमने किसी Call Girl Ke Sath या फिर किसी अनजान इंसान के साथ सेक्स किया है, ठीक है, तो क्या हमें HIV हो जाएगा, या फिर अगर HIV होगा तो कितने दिनों बाद होगा, या मुझे कब जांच करवानी चाहिए। तो ये सवाल मेरे पास बहुत से बार आता है। तो आज के वीडियो के अंदर मैं आपके इसी सवाल का जवाब देने वाला हूं, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Manish Sharma और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आयुर्वेदा किंगडम। दोस्तों जो सबसे ज्यादा आने वाला सवाल पहला कि भाई मैंने किसी अनजान शख्स के साथ या अनजान इंसान के साथ, लड़की के साथ या Call Girl Ke Sath या फिर किसी कोठे वगैरह पे जाके ऐसे मैंने सेक्स किया है और उस टाइम पे मुझे क्या HIV होगा या नहीं होगा। तो यार एक तो ये बुलशिट क्वेश्चन है, ठीक है। आप मुझसे पूछ रहे हो कि मुझे HIV होगा या नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यार आप खुद सोच के देखो, मैं ना आपको जानता हूं ना सामने वाले पर इंसान जिसके साथ आपने सेक्स किया उसको जानता हूं, मैं बिना देखे बिना सोचे मैं कैसे बता सकता हूं ये चीज, ठीक है। मैं सिर्फ आपको कुछ संभावनाएं बता सकता हूं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कि आपने कॉन्डम का इस्तेमाल किया था कि नहीं किया था, ठीक है। अगर कॉन्डम का इस्तेमाल किया था तो वो फटा था कि नहीं फटा था, ठीक है। ये चीजें कुछ संभावनाएं होती है जहां पे आप जज कर सकते हो कि हाँ यार मुझे कुछ परसेंट चांसेस है, पर इसके अंदर भी आप अपन हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि अपने को नहीं पता सामने वाले को था या नहीं था। भगवान नहीं हो ना आप, ना मैं हूं, ठीक है। तो उसके लिए आपको जांच करवानी पड़ेगी। तो ये सवाल बार बार पूछना बंद करो कि सर मैंने उसके साथ सेक्स किया था, मुझे HIV होगा या नहीं होगा। यार कहाँ से होगा जब तक आपको पता ही नहीं है कि सामने वाले को HIV है या नहीं है। ये थोड़ा सा सोचो, आप पढ़े लिखे लोग हो, सोचो कि सामने वाले को HIV था या नहीं था, आपको पता है कि नहीं था है। और दूसरी चीज ये कि यार अगर आप ऐसे कांड करते हो तो कम से कम प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन का यूज करो। अगर आपने पूरी तरह से प्रोटेक्शन का यूज किया है, कॉन्डम का यूज किया है, तो आपको कुछ नहीं होगा। अच्छे से अगर यूज किया है आपने, नहीं फटा है, ना ही उसके अंदर कोई लीकेज है, ठीक है, और प्रॉपर तरीके से यूज किया है तो कुछ नहीं होगा यार, आराम से। पहली बात ऐसे कांड करनी क्यों है, ठीक है। फिर भी अगर किए हैं तो अगर आपने प्रोटेक्शन यूज किया है तो कुछ नहीं होगा आपको, ठीक है। और अगर आपने नहीं किया है या फट गया है तो भाई उनका नेक्स्ट सवाल यही होता है कितने दिनों बाद होगा मेरे को HIV. तो भाई ये भी कोई फिक्स नहीं है, तीन महीने या छह महीने बाद एक बार जाके टेस्ट करवा लो। अब कुछ लोग बोलेंगे सर कौन सा टेस्ट करवाना है, तो भाई उसके लिए आप एलाइजा टेस्ट करवा सकते हो या वेस्टर्न ब्लॉट करवा सकते हो, ठीक है, या आरएनए पीसीआर वगैरह करवा सकते हो आप, ठीक है। ये टेस्ट होते हैं कुछ जो कि आप करवा सकते हो किसी भी लैब में जाके, और उससे आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा कि आपको HIV है या नहीं है, ठीक है। पर इस चीज का ध्यान रखें कि सामने वाले को HIV था या नहीं था। हाँ, अगर आपको देखना है कि भैया सामने वाले को HIV था या नहीं था, मुझे कैसे पता लगेगा, तो आप कुछ सिम्टम्स देखो ना।
जरूरी नहीं हो सिम्टम्स मिले ही, पर कुछ हद तक अपने को वेरीफाई करने में क्या दिक्कत है कि सिम्टम्स लाइक सामने वाले का वजन कितना है, बिल्कुल सूखा पतला टाइप तो नहीं है, ठीक है, क्योंकि HIV के अंदर क्या होता है ना, लगातार वेट गिरता है, ठीक है, तो वो तो नहीं है। साथ में कुछ अलग एसटीडी टाइप बीमारियां होती हैं, लाइक सिफिलिस है या फिर हर्पीज है, है ना। तो उसमें क्या होता है ना कि आप जो सामने वाला जो पेशेंट है उसको आपको मिलेंगे जो उसके ऑर्गन्स है, यानी कि जेनाइटल हो या फिर ओरल ऑर्गन्स हो, वहाँ पे आपको कुछ छाले टाइप मिलेंगे, लाल लाल दाने टाइप मिलेंगे, ठीक है, या फिर उसकी जो जेनाइटल ऑर्गन्स है उस वहाँ से स्मेल आएगी, ठीक है। ये कुछ आप जनरल से थिंग्स होते हैं जो कि आप नोटिस कर सकते हो, ठीक है। तो अगर इस टाइप के आपको लगता है कि हाँ यार इस टाइप के सिम्टम्स थे सामने वाले के साथ जिसके साथ हमने सेक्स किया था अनजान इंसान के साथ, तो आप थोड़ा सा इस चीज के लिए हो सकते हो कि हाँ यार मुझे कुछ हद तक चांसेज है कोई ना कोई एसटीडी यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज होने के। बाकी यार ऐसे जबरदस्ती घबराने की जरूरत नहीं है। एक पेशेंट था मेरे को बोल रहा सर मैं सुसाइड करने की सोच रहा हूँ, मेरे को HIV हो गया तो। अबे यार कमाल है, तेरे को हुआ ना, खाया पिया खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा बारह आना वाली बात है। अभी तूने किया वहां जाके, पहली बात तो तेरे को क्या चुल मच रही थी ये करने की, ठीक है। फिर भी अगर कर लिया तो तू पहले कंफर्मेशन तो ले कि हाँ तेरे को है ये प्रॉब्लम, विदाउट कुछ हुआ नहीं, बात नहीं, जबरदस्ती सुसाइड करनी है, कर लो भाई। एक पेशेंट मेरे को बोल रहा है सर आप अगर आपने मेरे को रिप्लाई नहीं दिया तो मैं मर जाऊं। मर जाना भाई, अगर ऐसे काम कर रहे हो उससे अच्छा मर जाओ, सीधी सी बात है। मेरे को धमकी दे रहा मर जाऊंगा रिप्लाई नहीं दे रहा। अबे यार तुम लोग ऐसे काम करते हो, कांड खुद करके आते हो, धमकियां हमें देते हो, थोड़ा सा सोचो ये चीज को। आप को अगर ऐसे कोई भी सिम्टम्स आ रहे हैं तो तुरंत जाके जांच करवाओ आप। अगर सिम्टम्स नहीं आ रहे हैं, आप कुछ लोग बोलते हैं सर मैंने कल ही किया है, ठीक है, उसके बाद मेरे को बताओ होगा कि नहीं होगा। भाई मैं मेरे पीछे चक्कर घूम रहा, मैं ब्रह्मा जी नहीं हूँ, ठीक है। तो आप पहले श्योर हो कि जिसके साथ आपने सेक्स किया है या जिसके साथ आपने सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाए हैं वो उसको HIV था कि नहीं था, ठीक है। क्योंकि बेसिकली क्या होता है ना, कुछ लोग, बहुत से लोग, ज्यादातर लोग बोलते हैं सर मैं गरीब हूँ। भाई गरीब लोग ही ऐसे जाते हैं ऐसे काम करने के लिए। अमीर आदमी है, बड़ा ढंग का सभ्य परिवार का आदमी है, ऐसे काम नहीं करता है, ठीक है। तो होता क्या है ना कि वो जाते हैं किसी कोठे वगैरह पे जाते हैं वहां पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, कोठे वगैरह पे लोग कॉन्डम वगैरह का यूज नहीं करते, तो वहां पे जो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज फैलने का खतरा ज्यादा होता है, ठीक है। तो आप थोड़ा सा ख्याल रखें अपने को, अगर आपने प्रोटेक्शन का यूज किया है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, अगर नहीं किया तो थोड़ा सा घबराएं, पर इतना भी नहीं कि सुसाइड करने की सोचें। आप पहले जांच करवाएं, तीन महीने बाद जांच करवाएं। अगर आपको पॉजिटिव आता है कुछ भी, कोई भी, चाहे हर्पीज, सिफिलिस या HIV, तो डॉक्टर से कंसल्ट करें, मरे ना, मरना कोई सॉल्यूशन नहीं है किसी भी चीज का, ठीक है। बाकी वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो मेक श्योर लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ ऐसे किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।